दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे किन अपराधों में सुलह समझौता हो सकता है और जो न्यायालय में मुकदमा चल रहा है उसे ख़त्म समझौता करके करवाया जा सकता है। देखिए, सभी मामलों का समझौता नहीं होता है, सभी मामलों का जो है समझौता नहीं कर सकते, ना ही उन्हें न्यायालय से समझौता करके ख़त्म करवा सकते। उदाहरण के तौर पे मैं आपको बता दूँ, यदि आपने किसी की मारपीट कर दी है, ठीक है, तो वहाँ पे ये मारपीट वाला जो 323 जो धारा है उसमें स्वेच्छा से जो व्यक्ति जो है वह जिसे आपने मारपीट करी थी, यदि वो चाहे और आप चाहें समझौता यदि वो मानने के लिए तैयार है तो समझौता हो सकता है इस अपराध में और न्यायालय जो है वो समझौता आपका मान्य करेगा, ठीक है। और यदि मान लीजिए आपने किसी व्यक्ति की गोली मारी है, ठीक है, तो जिस व्यक्ति की गोली मारी है वो व्यक्ति भले ही कहे कि मैंने समझौता कर लिया है, लेकिन वो समझौता मान्य नहीं होता है। तो इस वीडियो में मैं आपको उन धाराओं के सभी धाराओं के बारे में बताऊंगा जिनमें आप समझौता कर सकते हैं और आपका मैटर जो न्यायालय के अधीन चल रहा है वो बंद कर दिया जाएगा समझौता के आधार पर। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, समझौता का प्रावधान करती है सीआरपीसी की धारा 320 प्रावधान करती है अपराधों का समन, यानी कि अपराधों का दबाया जाना या ऐसे अपराध जिनमें समझौता हो सकता है। देखिए, समन शब्द जो है वो दो प्रकार का होता है। एक समन शब्द का मतलब होता है जो न्यायालय आपको एक लेटर भेजता है कितनी तारीख को आना है न्यायालय द्वारा, एक वो समन होता है। एक समन होता है दबाया जाना या समझौता किया जाना, ठीक है। तो यहाँ पे समझौता वाला समन है, यानी कि CRPC की धारा 320 अपराधों के समन के बारे में प्रावधान करती है। अब बात करेंगे किन किन अपराध अपराधों में आप लोग समझौता कर सकते हैं और आपका जो मैटर जो मुकदमा चल रहा है वो ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले बात करेंगे आईपीसी की धारा दो सौ अट्ठानवे, जिसमें किसी व्यक्ति की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाना, तो ये समझौता योग्य है। जिस व्यक्ति की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंची है वो समझौता कर सकता है, ठीक है। अब बात करें 323, आईपीसी की धारा 323, जिसमें किसी की मारपीट कर दी है और जिस व्यक्ति की मारपीट की गई थी वो समझौता करने को राजी है, तो इसमें भी समझौता हो सकता है। इसके अलावा आईपीसी की कई धाराएं हैं, वो मैं आपको डायरेक्टली बता देता हूं, एक्सप्लेन नहीं करूंगा क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा, ठीक है। आईपीसी की धारा 330 मारपीट में समझौता हो सकता है। 334 आईपीसी धारा 334 समझौता योग्य है। 335 जो है वो भी समझौता योग्य है। इसके बाद 341, 342, 343 और 344, इन सभी धाराओं में समझौता जो है वो किया जा सकता है, ठीक है। इसके बाद आईपीसी की धारा 346, 352, 355, 358, 379, जिसमें चोरी है, चोरी सिर्फ 2000 तक की, ठीक है, 2000 तक की में समझौता हो सकता है, ठीक है। या चार सौ तीन, चार सौ सात, चार सौ ग्यारह, ठीक है, ये सभी चोरी से जुड़ी धाराएं हैं, इनमें समझौता हो सकता है। या 414, 417, आईपीसी की धारा 419, 421, 422, 423, 424, 426, 427, ये सभी आईपीसी की धाराएं हैं और इन धाराओं जो भी मैं बता रहा हूं ये समझौता योग्य धाराएं हैं, ठीक है। इसके बाद 428 यानी कि जीव जंतु का वध करने पर, उसे विकलांग करने पर रिष्ट, ठीक है। यदि मान लीजिए आपने किसी के जीव जंतु का वध कर दिया है, उसका कोई हाथ पैर तोड़ दिया है, तो ये भी समझौता योग्य है, ठीक है। इसके अलावा है चार सौ उनतीस, चार सौ तीस, चार सौ सैंतालीस, चार सौ अड़तालीस, चार सौ इक्यावन, ठीक है। इसके बाद आईपीसी की धारा चार सौ बयासी, ठीक है, चार सौ बयासी, चार सौ तिरासी, चार सौ छियासी, चार सौ इक्यानवे, चार सौ सत्तानवे, चार सौ अट्ठानवे, पाँच सौ यानी कि किसी को गाली देना या मान लीजिए किसी की समाज में बेइज्जती करना, मानहानि वाला भी जो है समझौता योग्य है। इसके बाद पाँच सौ एक, पाँच सौ दो, पाँच सौ चार, पाँच सौ छः, पाँच सौ आठ, ये ऐसी धाराएं मैंने बताई हैं जिन धाराओं में यदि आप अपराध करते हैं, जिन धाराओं में यदि आप पे मुकदमा लग जाता है तो आप जिसके साथ ये जो भी पीड़ित है, ठीक है, उससे आप समझौता करके यदि वो चाहता है तो ये मुकदमा समझौता योग्य है ये अपराध, और आप समझौता कर रहे कर सकते हैं न्यायालय के बाहर, न्यायालय आपके समझौता को मान्यता देगा और जो भी आपका केस है इसका निपटारा हो जाएगा। अन्य बड़े मुकदमों में समझौता नहीं होगा, चाहे भले ही वो राजी हो।